laukikahalwa बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लौकी लिया है। इन दोनों लौकी का वज़न कुल मिला के साढ़े सात सौ ग्राम है। तो पहले मैं पीलर की सहायता से ये लौकी के छिलके निकाल लेती हूँ। इस तरह से ये दोनों लौकी के मैं छिलके निकाल लेती हूँ अच्छे तरह से। पहले मैंने इसे धो के अच्छे से कपड़े से साफ़ कर लिया था, बाद में इसके छिलके निकाल रही हूँ। लौकी का डंडल वाला हिस्सा मैंने निकाल लिया है और नीचे का भी हिस्सा निकाल लिया है। इसी तरह से दूसरे लौकी का भी डंठल का हिस्सा और नीचे वाला हिस्सा हम निकाल लेंगे। बाद में हम लौकी को इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लेंगे ताकि इसे ग्रेट करने में आसानी हो। इस तरह से काट लिया है मैंने। अब इसे ग्रेट करेंगे। लौकी को हमें गोल गोल घुमा के साइड साइड से ही ग्रेट कर लेना है। बीज का जो हिस्सा होता है सॉफ्ट वाला, जो बीज होते हैं, उसे हमें ग्रेट नहीं करना है। इसे इस तरह से इसे ग्रेट नहीं करना है। बीज का हिस्सा निकाल दिया है। सारी लौकी यहाँ पे मैंने ग्रेट कर ली है। गैस पे कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने दो बड़े चम्मच देसी घी डाला है। घी जब मेल्ट हो जाएगा हम इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ लौकी और इसे घी में अच्छे से मिला लेंगे, भून लेंगे। अच्छे से भून लेना है। ये बहुत ही हेल्दी एंड डिलीशियस ऐसा हलवा बनता है लौकी का। लो फ्लेम पे हम 10 मिनट के लिए इसे ढककर पकाएंगे अच्छे से। 10 मिनट के बाद देखते हैं अच्छे से कुक हो गया है लौकी और घी भी सेपरेट होने लगा है। अब इस स्टेप पे हम इसे थोड़ा सा और भून लेंगे और 5 मिनट के बाद इसमें हम क्रीम डालेंगे, 3 बड़े चम्मच। घर में ही निकाली हुई फ्रेश क्रीम है जिसके मैं यूज़ कर रही हूँ। अभी इसे हम लौकी में मिला लेंगे अच्छे से।
एक मिनट और इस फ्रेश क्रीम के साथ इसे भून लेंगे। इसे चलाते रहना है क्योंकि तले में लगने का डर रहता है, इसलिए चलाते हुए इसे भून लेना है। इसके बाद मैं डालूँगी दो चम्मच मावा, जिसे खोया भी बोलते हैं। उसे छोटे छोटे टुकड़े करके लिया है मैंने और इसे हम स्मैश करेंगे इस हलवे में, अच्छे से मिक्स करेंगे। मावे को अच्छे तरह से मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कटोरी शक्कर। शक्कर तो बिल्कुल आपके टेस्ट के ऊपर है, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है, कम मीठा पसंद है, उसके अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। शक्कर डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे इसमें। शक्कर को पिघलने तक ऐसे ही मिलाते रहना है। डालने के बाद नीचे लगने का ज़्यादा चांसेस रहते हैं, इसलिए अच्छे से इसे हिलाते हुए स्लो फ्लेम पे पकाना है, चलाते रहना है और दो तीन मिनट चलाएँगे इसे। देखो शक्कर मेल्ट होने लगी है अब। हलवे में खोया की जगह आप मिल्क मेड का भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें शक्कर का मात्रा होती है तो हम इस शक्कर कम डाल सकते हैं मिल्क मेड डालने के बाद। दो तीन मिनट के बाद ये फिर से गाढ़ा होने लगा है, ये देखिए। अब इस स्टेप में हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और इलायची पाउडर को हम अच्छे से मिला लेंगे। और अब आती है बारी ड्राई फ्रूट्स की, तो आप आपके दिल को जो चाहे आप ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने काजू के टुकड़े डाले हैं, बादाम के, आप चाहे तो पिस्ता का भी यूज़ कर सकते हैं। तो laukika halwa बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.